स्वागत है आपका नई धारा रेडियो की एक और पॉडकास्ट श्रृंखला में। यह श्रृंखला नई धारा के संस्थापक श्री उदय राज सिंह जी के साहित्य को समर्पित है। इस पॉडकास्ट में आप सुनेंगे उदय राज जी द्वारा लिखी कहानियाँ, संस्मरण व लेख। सुनना ना भूलें नई धारा रेडियो पर।
आज अगस्त सितंबर उन्नीस के नई धारा के अंक में छपा शोक संदेश। Moscow Ke Kavi Raman भी नहीं रहे। विगत 8 अगस्त उन्नीस को जब मैं भोर में छड़ी संभालते हुए टहलने के लिए निकल रहा था तो फ़ोन की घंटी बज उठी। मैंने छड़ी रखकर रिसीवर उठा लिया तो उधर से धीमी धीमी एक आवाज़ आई, मैं कवि रमन जी का पुत्र बोल रहा हूँ। मुझे धक से लगा, अनहोनी होनी भई। मैंने उत्तर दिया तो कहिए। उत्तर आया, बाबूजी कल शाम चले गए। कैसे गए? अंत कैसा रहा? कल दिन भर बातें करते रहे। शाम को एक घूंट पानी पीकर आँखें बंद की तो बंद ही रह गईं, फिर न खुली। कब घाट जाइएगा? नौ बजे। अच्छा, थोड़ी देर में आ रहा हूँ। फिर मैंने छड़ी रख दी। बाहर ही सहन पर टहलने लगा। बहुत खोया हुआ, अपने में ही डूबा डूबा। छाछठ वर्षों का अतीत वर्तमान हो उठा। उन्नीस सौ उनतीस की जुलाई का महीना, श्री कृष्ण नंदन सहाय भूतपूर्व महापौर पटना के कनिष्ठ चाचा की बारात सूर्यपुरा पहुँची थी। मेरी बड़ी बहन को ब्याह कर बाघी मुजफ्फरपुर ले जाने। सहाय जी सिर्फ दस साल के बालक शहबाला की पोशाक में, साथ में उनके अनन्य मित्र तथा नज़दीकी रिश्तेदार रेवती, कवि रेवती रमन भी अपने पूरे परिवार के साथ बाराती बनकर आए थे। तब से उनकी मृत्यु पर्यंत सात अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे तक मेरा उनसे साथ रहा। उनके साहित्यिक तथा पारिवारिक जीवन का एकांत साक्षी था। अनेक उतार चढ़ाव देखे। मॉस्को ने उन्हें बड़ी ख्याति दिलाई। वे देश भर में चर्चित हुए। उन्हें गालियाँ अधिक मिली, वाहवाही कम। विदेशी और सामंती युग जो था वो। फिर छायावादोत्तर युग के कवियों में बहुचर्चित हुए। जीवन शुरू किया स्वर्गीय नीतीश्वर बाबू तथा कृष्णनंदन सहाय के सहयोग से सहृदय संघ मुजफ्फरपुर की स्थापना से और अंत किया बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन तथा पटना की गोष्ठियों में भाग लेते हुए। यहाँ उनके घर पर सदा साहित्यकारों का जमघट लगा ही रहता।
जबान से तेज तर्रार, हृदय से कोमल। किसी पर नाराज होते तो उसकी धज्जी धज्जी उड़ा देते, खुश होते तो उसे झट दिल से लगा लेते। भीतर और बाहर से सदा एक। कोई भी जब चाहे उन्हें साफ साफ पढ़ ले। कविता के साथ साथ गद्य भी लिखा, उपन्यास भी। आज तो अश्लील और श्लील की कोई परिभाषा नहीं, मगर जिस युग में ये शब्द परिभाषित होते थे तो उनके नॉवल अश्लील ही माने जाएंगे, मगर वो हृदय में घुसकर अपने पाठक को निकोरते थे और उनके नॉवल पचास पार उम्र की महिलाएं भी मुझसे मांगकर ले जाती और कवर हटाकर तथा अपने जवान बच्चों से नज़रें बचाकर खूब मज़ा लेकर पढ़ लेती। जब ये बात मैं उन्हें बताता तो खूब हंसते और कहते, मैं अपने पाठकों को खूब पहचानता हूँ। यही बात ज़रा मेरे नुक्ताचीन भाइयों से भी आप कह देते। जवानी में मुझसे अक्सर कहते, सहृदय संघ के ऐतिहासिक कवि सम्मेलनों में जब बच्चन उसने मेरी पगध्वनि पहचानी एक बार मधुर लय में गाकर युवतियों की दीर्घा में आंखें ठहरा देता तो फिर क्या कहना, कितनों की धौंकनी बढ़ जाती। फिर रमण का बेनीपुरी स्टाइल का ठहाका। और चौथे दशक में कायस्थों के गढ़ मुजफ्फरपुर में एक खलबली मच गई, जब एक प्रतिष्ठित कायस्थ परिवार के एक छोकरे कवि रमण ने वहीं के एक संभ्रांत खत्री परिवार की एक सुशिक्षिता तथा शिक्षा विभाग की निरीक्षिका से शादी कर ली। उस घोर रूढ़िवादी युग में ये गुस्ताखी, मगर गुस्ताखी माफ हो, रिबेल का ही दूसरा नाम रमण है। और क्या लिखूं, कितना लिखूं, चंद सतरों में छाछठ वर्ष समेटे नहीं जा सकते। हृदय, गला और आंखें अभी सब नम हैं। अपने समाज, शरीर तथा वर्तमान राजनीतिक और साहित्यिक माहौल से जूझता हुआ वो योद्धा अभी भी टुक, यानी जूझते जूझते रोते रोते सो गया। बस इतना ही लिखकर रुक जाता हूँ। मैं कलम का एक योगी, मेरा दाम ना लगाओ। मेरी आंख में है गालिब, मेरे मन में है निराला।
इस पॉडकास्ट को सुनने के लिए आपका धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि हमारी यह प्रस्तुति आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अन्य पॉडकास्ट्स, वीडियो इंटरव्यूज़ आदि के लिए नई धारा को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो करें। जल्द ही आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।